नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. देखिए, आपको Rewari ki badi khabare हमारे चैनल पर मिलेंगी। सबसे पहले तो उस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसी के साथ शुरू करते हैं आज की Rewari ki badi khabare. देखिए, सबसे पहले आपको बता देता हूँ, Rewari में एक और परेशानी बढ़ी। अब क्या है परेशानी, पूरी खबर सुनिए। देखिए, आप सभी को पता होगा कि अभी कुछ दिन पहले Rewari के जो भाड़ावास गेट पर है, वहाँ पर जो गेट है वो थोड़ा सा गिर गया था, जिसके चलते वहाँ पर जो आवाजाही है, जो भी साधनों वगैरह की, वहाँ नहीं हो पा रही, क्योंकि वहाँ पर एक तो देखिए इतनी ज़्यादा जो ये पत्थर वगैरह आपकी जो पत्थर वगैरह है वो पड़े हुए हैं, तो इसी के चलते सुनिए। Rewari शहर के ऐतिहासिक भाड़ावास गेट का एक हिस्सा टूटकर गिरने के चार दिन बाद भी नगर परिषद के अधिकारियों ने इस रास्तों से जो हजारों लोगों का आवागमन तो रोक दिया, लेकिन ना तो गेट को दुरुस्त किया और ना ही यहाँ से आवागमन शुरू किया। हालात ये बने हुए कि तंग गलियों से और मोहल्ले में ट्रैफिक बढ़ रहा है। देखिए, अब आप सब सभी को पता है कि एक जगह से अगर रास्ता बंद है तो लोग गलियों का इस्तेमाल करेंगे और इसके कारण जो गलियों के अंदर काफ़ी ट्रैफिक बढ़ रहा है, जिसकी वजह से एक खंडर मकान का हिस्सा भी टूटकर गिर गया। तंग गलियों में ट्रैफिक बढ़ने के कारण मोहल्ला बांस सितबराय में पुराने खंडर हो चुके मकान का एक हिस्सा भी टूट गया। हालांकि गनीमत यह रही कि वहाँ कोई उसकी चपेट में नहीं आया। इस मकान के मालिक की मौत हो चुकी है। मकान की वारिस उनकी बेटी गुड़गांव में रहती है, जिसे कई बार इस जर्जर हो चुके मकान की हालत को लेकर अवगत कराया जा चुका है, लेकिन मालिक की तरफ से कोई सुनवाई नहीं की गई। देखिए, आपको ये भी पता होगा कि इक्कीस अगस्त को इक्कीस अगस्त को Rewari के जो ये भाड़ावास गेट का एक हिस्सा भरा जो गिर गया था, जिसके मलबे के नीचे मलबा था, उसके नीचे एक व्यक्ति मर भी गया था, जिसकी उम्र लगभग अड़सठ साल थी। तो ट्रैफिक के कारण गुजरवाड़ा, रामबास, सिताब जो सिताब राय, बांस सिताब राय, इन मोहल्लों में काफ़ी ट्रैफिक बढ़ गया, जहाँ से लोगों को भी परेशानी हो रही है और जो वाहन वगैरह चला रहे हैं उन सभी को भी। इसके बाद देखते हैं क्या कार्रवाई होती है। दूसरी बड़ी खबर आपको बताता हूँ, आज Rewari में आएंगे दीपेंद्र हुड्डा। देखिए, हरियाणा से कांग्रेस के जो राज्यसभा सांसद है दीपेंद्र हुड्डा आज एक दिवसीय दौरे पर Rewari पहुंचेंगे। वे Rewari और bawal में पाँच से ज़्यादा जगह कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। शहर के ब्रह्मगढ़ में सत्यनारायण भारद्वाज की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। सांसद दीपेंद्र हुड्डा के साथ हरियाणा विधानसभा के पूर्व स्पीकर कुलदीप शर्मा और Rewari विधायक चिरंजीव राव भी होंगे। हुड्डा सुबह ग्यारह बजे शहर में पहुंचेंगे। ब्रह्मगढ़ में मुख्य कार्यक्रम के बाद वे शहर में कई जगह जलपान कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। देखिए, आपको बता देता हूं कि लोकसभा और विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, इसके कारण दीपेंद्र हुड्डा ने दक्षिणी हरियाणा में अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। सांसद दीपेंद्र के अलावा उनके पिता पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा भी आगामी दिनों में गुरुग्राम से लेकर Rewari और नारनौल में कई कार्यक्रमों में शामिल होंगे। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा एक सितंबर को Rewari के पूर्व विधायक अभय सिंह यादव की जयंती पर होने वाले कार्यक्रम में पहुंचेंगे। तो एक तरीके से हम ये भी कह सकते हैं कि चुनाव आ रहे हैं हरियाणा में। और अगर बात करें हरियाणा में सिर्फ विधानसभा नहीं, अगर टोटल ओवरऑल इंडिया की बात करें तो लोकसभा चुनाव भी है अगले साल, तो इसके कारण सक्रियता तो बढ़नी ही है। देखते हैं क्या होता है। Rewari की जितनी बड़ी खबरें हैं जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।